साई बाबा से जुड़े नवतरह के सपने कुछ सपने सकरात्मक होते हैं, कुछ सपने नकरात्मक होते हैं आपका जीवन में उन्नती सकरात्मक दिशा में हो रहा है या नकरात्मक दिशा में हो रहा है उसको हम साई नात के सपने के माध्यम से जान सकते हैं जैसे किसी कारिय की सिध्धी होना, साधी विवाह जैसे कारिय होना, कारिय में सफलता मिलना, लाभानी, भगवान साइनात के सपने से पता किया जा सकता है साइ बाबा को सपने में देखना कुछ सपने नकरात्मग भी होता है, निद्भर करता है कि आप किस तरह के सपने देख रहे हैं भगवान साइनात के बारे में ओम साइनात, इस पिच्वल वर्ड में आप सभी का हार्दिक स्वागत है अगर अभी तक आपने इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सस्क्राइब कर लिजी और सस्क्राइब करने के बाद बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि भविस्से में कोई भी वीडियो अपलोड हो तो आप सभी तक बहुँच सके और आपको उसका पूरा पूरा लाब मिले प्लीज लाइक सेर एंड सस्क्राइब करना ना भूले पर्थम सपने में साही बाबा की मूर्थी तूटना यह नकरात्मक सपना माना गया है आपके महात्वफुन कार्य में रुकावट हो सकता है परवारिक संबंद खराब हो सकते हैं आर्थिक, मानसिक या सारिरिक नुकसान को प्रदर्शित करता है दूति, सपने में साई बाबा को गुश्चे में देखना यह भी नकरात्मक सपन माना गया है आपके मानसिक परशानी को प्रदर्शित करता है जीवन में अस्फलता को प्रदर्शित करता है जीवन चरिया में परिवर्दन की जर्वत है अगर आप कोई गलत निर्णाय ले रहे हैं गलत संगसी में फसे हुए हैं गलत कार्य कर रहे हैं आलाश्यता, नकरात्मक विचार, तो इत्यादी को छोड़ दे, इन सब चीजों को भगवान साइनात संकेत देते हैं गुस्टे के माध्यम से, जीवन को सही दिशा में लाने की कोशिश करें, और अच्छा सोचते हुए जीवन को आगे बढ़ाने की कोशिश करें, अपने जीवन को सुधार के और ले जाएं ताकि आपका जीवन सफल हो सके, अच्छा हो सके, तीसरा सपने में साइन बाबा का आसिदवाद मिलना, यह बहुत सकरात्मक सपन माना की हैं, अगर आप कोई भी नया कारे आरम करना चाहते हैं या आरम कर रहे हैं, तो उसमें आपक सफलता मिलेगा, आर्थिक लाप की ओर संकेत करता है, आपका वर्चस्व बढ़ेगा, आपको प्रसिद्धी मिल सकती है, आपको मान सम्मान मिल सकता है, अगर जीवन में कोई समस्या चल लिए तो वा समस्या दूर हो सकती है, यह सपना कभी कभी मनो कामना पूर्टी की ओर संकेत करता है, चौथा सपने में साई बाबा का मंदिर देखना, यहां बहुत सकरात्मक सपना माना गया है, आपका सुब समय जल्द आने वाला है, कोई इच्छा बहुत दिन से रुका हुआ है, तो वहा इच्छा पूरी हो सकती है, जैसे जॉब लगना, विवाहा होना, य या किसी कार्य में सफलता मिलना, यहां सपना आपके सौभाग्या, सुक्ष सम्रिद्धी का सुचक भी माना गया है, पाच्वा सपने में साई बाबा की आरती करना, या आप पूजा की ठाली लेकर आरती कर रहे हैं साई बाबा की, तो यहां बहुत अच्छा सपना माना गय आपको कोई सुप समाचार प्राप्त हो सकता है आपका कोई मनों कामना है जो बहुत दिन से विलंबित है वह पूरी हो सकती है कोई नया कारिया आराम करना चाहते हैं तो अभी आपके लिए बहुत सुप समय हैं आप नया कारिया आराम कर सकते हैं आपको इसमें सफलता मिलेगा छटवा सपने में साई बाबा का समाधी देखना यहाँ सुप सपन है आपके जीवन में कोई उत्साव जैसा कार्य हो सकता है परिवारिक सम्मन्द अच्छे हो सकते हैं आविभाहितों का विवाह होने की संभावना बढ़ जाती है दामपत्य जीवन में मधुर्था बढ़ेगी कार्य में प्रगती को प्रदशित करता है सुक सम्रिधि और मनो कामना पूर्थी की ओर संकेत करता है सात्वा सपने में साई बाबा का फोटो देखना या मूर्थी देखना यहाँ सकरात्मक सपना माना गया है यहाँ सपना रोगों को नास करने वाला समस्याओं को नास करने वाला माना गया है आपका स्वास्थ अच्छा रहेगा अगर आप कोई कारे कर रहे हैं तो उस कारे में आपको सफलता मिल सकता है आठवा सपने में साही बाबा से बात करना यहाँ सुप सपना माना के हैं यहाँ सपना कारी में सफलता को प्रदेशित करता है आपके कारी छेत्र में उन्नती होगा, प्रगती होगा आपके अंदर सकरात्मक उर्जा का संजार होगा यहाँ सपना आपके मान सम्मान में वृद्धी को प्रदेशित करता है नाइन्थ नमबर है, सपने में साई बाबा द्वारा भभूत देना यहाँ सुप सपन माने गया है जीवन में परिसानियों का अंत होगा रोगों का नास होगा सुख सम्रिद्धी सौभाग्य की ओर संकेत करता है कार्य में सफलता को प्रदेशित करता है कोई मन वांचित इच्छा है जिसमें आपको अभी तक सफलता मिलती रही है उस कार्य में आपको सफलता मिल सकता है आज कले इतना ही धन्यवाद ओम साइनात